नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम और आप सभी का स्वागत है the next gen में। तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Computer को पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं अपने phone की हेल्प से। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में मैं किसी भी तरह का थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ नहीं करने वाला हूं, जिससे आपकी प्राइवेसी भी बनी रहेगी। और ये काफ़ी ज़्यादा सिंपल प्रोसेस है, आप किसी भी phone और किसी भी लैपटॉप पे ये यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास इंटरनेट है तो आप दुनिया के किसी भी कोने में रहे, आप अपने Computer को एक्सेस कर सकते हैं अपने phone के हेल्प से। और जैसा कि मैंने कहा, ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर्ड प्रोसेस है और समय के साथ आपको ये पता भी चलेगा। तो अब लेके चलता हूँ आप सभी को अपने Computer के स्क्रीन पे। तो जैसा कि आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि हम आ चुके हैं अपने Computer के स्क्रीन पे। तो यहाँ पर आप सभी को सर्च कर लेना है क्रोम रिमोट डेस्कटॉप। तो इसे सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए पहला ही रिज़ल्ट आ रहा है क्रोम रिमोट डेस्कटॉप का। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए हम लोग क्रोम स्टोर में डायरेक्टली चले गए हैं। अब यहाँ से आपको सेटअप रिमोट एक्सेस से यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पर आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि इनडायरेक्टली हम लोग क्रोम वेब स्टोर में आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप सभी लोग देख ही रहे होंगे ऐड टू ब्रेव दिखा रहा है। तो आप जो भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं वो आपका दिखा देगा, जैसे कि add to Chrome, add to Edge. तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर ऐड एक्सटेंशन, तो यहाँ पर आपके डेस्कटॉप का नाम दिखाएगा। तो आप यहाँ पर कुछ भी नाम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपना नाम लिख लेता हूँ। अब आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको एक पासवर्ड डालना है। तो यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है जो कि आपको याद रहना चाहिए, क्योंकि आप यही सेम पासवर्ड अपने phone में भी डालने वाले हैं। तो यहाँ पर मैं एक पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पर स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको ऐसा कुछ दिखाएगा तो आपको यहाँ पर येस कर देना है। अब यहाँ पर आप सेव भी कर सकते हैं, नहीं भी सेव करते हैं तो यहाँ पर मैं इसे सेव कर लेता हूँ। तो Computer का सारा सेटअप हो चुका है। अब मैं आप सभी को लेके चलता हूँ अपने phone के स्क्रीन पे। अब आपको आ जाना है phone पे और यहाँ पर आपको प्ले स्टोर में सर्च कर लेना है रिमोट डेस्कटॉप। तो यहाँ पर मैं इसे सर्च कर लिया हूँ और देखिए सेकंड रिजल्ट आ चुका है क्रोम रिमोट डेस्कटॉप। तो जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही कहा था कि ये काफ़ी ज़्यादा सिक्योर्ड प्रोसेस है, क्योंकि क्योंकि ये गूगल की तरफ से है, तो आप लोग समझ ही सकते हैं कि कितना ज़्यादा प्राइवेसी मेंटेन्ड रहेगी आप सभी की। तो यहाँ पर आपको इंस्टॉल करना है। अब आपको ऐप को ओपन करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पर थ्री लाइंस आपको सभी को दिखेंगे। तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और आपको उस अकाउंट को चूज़ करना है जिसमें आप लोगों ने उस एक्सटेंशन को यानी कि क्रोम रिमोट डेस्कटॉप एक्सटेंशन को डाउनलोड किया था। अब यहाँ पर जाएंगे और ऊपर की तरफ देखिए रिफ़्रेश का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर देखिए मेरा शुभम नाम दिया था। अब आपको इस पर टैप करना है।
तो यहाँ पर देखिए आपसे पिन मांगेगा, तो आप यहाँ पर पिन दे दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आप सभी को एक ऑप्शन दिया don't ask for a pin, यानी कि अगर आप एक बार लॉगिन कर देते हैं और इस पर टिक करके लॉगिन करते हैं तो उसके बाद आपको पिन नहीं मांगेगा जब भी आप लॉगिन करेंगे। तो यहाँ पर मैं इसे टिक कर देता हूँ और कनेक्ट कर देता हूँ। तो यहाँ पर जैसा कि आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि कनेक्ट हो चुका है। तो मैं इसे जूम आउट कर दे रहा हूँ, मैं इसे लैंडस्केप मोड में कर दे रहा हूँ अपने phone को टर्न करके, रोटेट करके। तो यहाँ पर आप सभी लोग देख ही सकते हैं कि मैं अपने phone से ही अपने माउस को कंट्रोल कर ले रहा हूँ। और यहाँ पर मैं न्यू टैब खोलना है मेरे को अगर, तो मैं यहाँ पर क्लिक करके खोल भी सकता हूँ न्यू टैब। और मान लीजिए मेरे को यहाँ पर कोई भी ब्राउजिंग करना है तो यहाँ से मैं अपना फ्लोटिंग कीबोर्ड को खोलकर यहाँ पर मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। जैसे मैं हाई लिख देता हूँ, एक मिनट मैं यहाँ पर टैप कर देता हूँ, हाई लिख देता हूँ, एच आई, तो यहाँ पर मैं सर्च कर दे रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पर इसे मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर आ चुका है। और अगर आपको नीचे स्क्रॉल करना है आपके वेब पेज को, तो आप अपने दोनों फिंगर से ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो नीचे स्क्रॉल हो भी जाएगा। तो बस आज के वीडियो में इतना ही। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। तो मिलते हैं अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।